नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को कार की माइलेज कैसे increase करें उसके बारे में बताने वाला हूँ। कुछ प्रैक्टिकल tips देने वाला हूँ जो आपको यूज़ कर सकते हैं या ट्राइड एंड टेस्टेड tips हैं। हम लोग बीस हज़ार सब्सक्राइबर के पास हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं आपको बता दूँ यहाँ पर driving tutorials, car repair, car reviews के बारे में ट्यूटोरियल्स हैं। आप पिछले वीडियोस देख सकते हैं जिसमें हम लोगों ने कार के पार्ट्स के बारे में एक वीडियो बनाया और ड्राइविंग ट्यूटोरियल्स वीडियोस हैं। इस तरह के tips वाले वीडियोस भी आपको इस चैनल पर मिलेंगे जहां पर मैं आप लोगों को कॉमन प्रॉब्लम जो कार में होती हैं उसको सोल्यूशन देना चाहूँगा और एक इन्फॉर्मेशन जो आप फॉलो कर सकते हैं जिससे आपकी ड्राइविंग हैबिट्स increase इंप्रूव हो। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम लोग बीस हज़ार सब्सक्राइबर को ब्रेक कर सकें। ठीक है, चलिए अब मैं आप लोगों को कुछ tips देना चाहूँगा यहाँ पर। तो पहली टिप जो टिप है जो मैं आप लोगों को देना चाहूँगा वो है कि टैंक को पूरी तरह ना भरें, हाफ वे ही भरें। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? देखिए, पहली चीज़ जो फैक्टर होता है आपको कार में वो ये होता है कि वेट। ठीक है, माइलेज increase जब भी आप करना चाहते हैं तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वेट। कार का वेट जितना कम होगा उतना ज़्यादा माइलेज होगा। लेकिन वेट ही एक रीज़न नहीं है जिसकी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि petrol टैंक, आपकी डीजल टैंक जो भी है उसको आधी ही फिल करें। दूसरा रीज़न ये भी है कि जब आधा फिल होता है आपका टैंक तो जो उस पर स्ट्रेस पड़ता है फ्यूल टैंक पे वो कम होता है। ठीक है, तो उससे ज़्यादा आपकी माइलेज बढ़ जाती है, फ्यूल save होता है उससे। ठीक है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ हाफ वे भरे, लेकिन क्वार्टर यानी एक चौथाई पार्ट से थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए। तो हाफ वे के अराउंड आप भर के रखें और उसमें चलाएं तो वो आपके लिए बेस्ट हैबिट होगी। अगर आप सिटी ड्राइविंग करते हैं, एक हफ्ते मतलब ड्राइविंग करके फिर petrol भराते हैं, ऐसा कुछ है आपका, तो आप इस तरह का टिप फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, हाफ वे भराएं उसके बाद उसे चलाएं। दूसरी चीज़ है क्वालिटी फ्यूल रखें। क्वालिटी फ्यूल का मतलब क्या है? लोग क्या करते हैं, petrol में कुछ ऐसे petrol पंप है जहाँ पर petrol में इथेनॉल डाल देते हैं बहुत सारा, जिससे कि फ्यूल बहुत जल्दी बर्न होता है, आपका petrol ख़त्म हो जाता है, आपको बार बार petrol भराना पड़ता है, आपकी माइलेज कम हो जाती है। तो इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि आप रिकॉग्नाइज्ड एक जो अच्छे अच्छे petrol पंप्स हैं वहाँ पर जाएं, वहाँ पर आपको क्वालिटी मिले। आप चेक करें, अगर आपको कम माइलेज आ रहा है तो दूसरे petrol पंप्स में भी ट्राई करें। ठीक है, तो ये दूसरा आपका जो टिप है मैं देना चाहूँगा, क्वालिटी फ्यूल के साथ आप गाड़ी चलाएं। तीसरी चीज़ एसी। अब एसी के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखिए एसी जो होता है आपकी फ्यूल कंजम्पशन जो भी होती है होती है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको एसी ऑफ करके रखना है हमेशा। अगर आप देखें, आप हाईवे पे जब चला रहे हैं तो आप एसी जो है ऑन रख सकते हैं वहाँ पर, क्योंकि एयर ड्रैग जो होता है उससे आपकी माइलेज कम हो सकती है। तो अगर आप खिड़कियाँ सारी बंद रखें और एसी में आप जब चलाएं हाईवे पर तो आपको वहाँ पर अच्छी माइलेज आएगी। ठीक है, उन्नीस बीस का कुछ अंतर होता है। अगर आप देखें वहाँ पर एसी के साथ चलाने में तो। लेकिन अगर आप सिटी में चला रहे हैं तो आपको मैं बोलूँगा एसी बंद रखें। क्यों? या बंद रखें या कम रखें, क्योंकि उससे क्या होगा, आपको माइलेज ज़्यादा मिलेगी, क्योंकि वहाँ पर रुकना पड़ता है, चलना पड़ता है, रुकना पड़ता है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको एसी कम करें या बंद रखें मौसम के हिसाब से, वो आपको सही रहेगा ज़्यादा माइलेज के लिए। ठीक है, चौथी चीज़ जो है, इंजन पर हार्ड मत होइए। इससे मेरा कहने का क्या मतलब है? देखिए, जब आप गाड़ी चलाते हैं तो आप आगे इंडिकेटर्स देखेंगे कि कुछ इंडिकेटर्स दिए हुए हैं, आपकी स्पीड के स्पीड पर आप चला रहे हैं, उसके साथ ही आरपीएम भी दिया होगा। ठीक है, आप अपने इंडिकेटर्स देख सकते हैं कार में। तो जो आरपीएम जो आपको दिया गया है, अगर वो बहुत ज़्यादा है तो उससे क्या होता है कि आपकी जो इंजन है, आप लो गियर में ज़्यादा एक्सेलरेट कर रहे हैं, ये वहाँ पर केस होता है। ठीक है, अगर ऐसा हो रहा है तो आपको गियर चेंज करना चाहिए। यानी कि आप 40 के ऊपर चला रहे हैं सेकंड गियर में, तो आपका आरपीएम आप देखेंगे बहुत ज़्यादा हाई हो गया है। ठीक है, तो उससे क्या होता है, माइलेज आपका कम हो जाता है। तो इसलिए मैं बोलूँगा कि आरपीएम कम आरपीएम पे चलाएं और इंजन पर ज़्यादा हार्ड मत होएं। ठीक है, अगर आप जिस गियर पे आपको चलना चाहिए उस गियर पे। और एक और चीज़ मैं बोल दूँ, जब आप गियर चेंज भी कर रहे हैं तो बहुत जल्दी गियर चेंज करें। ऐसा नहीं कि आपने मतलब न्यूट्रल पे रखा हुआ है और बहुत देर तक वैसा रख रहे हैं, ऐसे नहीं, बहुत जल्दी गियर शिफ्ट करें। इससे इससे आपकी जो है मोमेंटम जो आपको बनता है और आपकी माइलेज बढ़ती है। ठीक है, और कांस्टेंट स्पीड पर चलाएं। ठीक है, मतलब क्या है कि एक स्पीड पर चलाने पर वो ज़्यादा आपके लिए अच्छा है। लोग क्या करते हैं कि आप क्या करते हैं कि आप आप बहुत ज़्यादा एक्सेलरेट करते हैं जब आपको स्टार्ट करना है, और बहुत ज़्यादा ब्रेक लेते हैं जब आपको रुकना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप गलती कर रहे हैं। आपको क्या करना चाहिए, अपनी स्पीड कम करनी चाहिए शुरू से ही, जैसे ही आपको मतलब ट्रैफिक सिग्नल आ रहा है, और फिर कम ब्रेक में भी आपकी गाड़ी रुक जाएगी। वैसे सिचुएशन में अगर आप चला रहे हैं तो आपकी फ्यूल कम कम कंजप्शन होगी और आपकी माइलेज बढ़ेगी। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें एक स्पीड पर चलाने की, ज़्यादा स्पीड चेंज नहीं करें, एक्सेलरेटर ज़्यादा दबाने की कोशिश ना करें। ठीक है, तो ये एक टिप है। एक्सेलरेट स्मूथली, एक्सेलरेट स्मूथली का क्या मतलब है मेरा? जैसे मैंने पहले बोला, आप गाड़ी को जब स्टार्ट कर रहे हैं तो धीरे धीरे स्टार्ट कीजिए, थोड़ी दूर चलाइए, फिर आप मतलब स्पीड increase कीजिए और उसके बाद चलाइए। ज़्यादा एक्सेलरेटर प्रेस मत कीजिए। हम लोग को मज़ा आता है एक्सेलरेटर ज़्यादा प्रेस करने में, तो हम लोग को क्या करना चाहिए, एक्सेलरेट धीरे धीरे एक्सेलरेट करना चाहिए और आपको ज़्यादा एक्सेलरेटर प्रेस नहीं करना चाहिए। बल्कि जब आपको स्पीड कम करना है तो ब्रेक लेने के बजाय आपको एक्सेलरेटर के पैर उठ उठा देना चाहिए। पहले से मतलब आ, समझ लेना चाहिए कि भाई इतनी दूरी के बाद एक स्पीड ब्रेकर आने वाला है या एक सिग्नल आने वाला है तो पहले से मैं एक्सेलरेटर से थोड़ा पैर उठा लूँ ताकि स्पीड कम हो जाए, उसके बाद आराम से ब्रेक लगे, ना कि पहुँचने के एकदम थोड़े दूर पहले ही ब्रेक एकदम ज़ोर से दबाना स्टार्ट कर दिया, वो गलत तरीका है, उससे ज़्यादा फ्यूल कंजम्पशन होता है। इसलिए इसे एक्सेलरेट स्मूथली, ठीक है, एक स्पीड पर चलाने की कोशिश कीजिए और आप देख लीजिए किस स्पीड पे आपको चलाना है। अवॉइड ब्रेकिंग, यानी कि ज़्यादा ब्रेक नहीं लीजिए। ज़्यादा ब्रेक लेने पर क्या होगा कि आपकी जो है फ्यूल कंजम्पशन वहाँ पर भी ज़्यादा होगी, ठीक है। आपको क्या करना है, ब्रेक जब ले रहे हैं, जैसे कि आपका स्पीड ब्रेकर आ गया तो स्पीड कम करने के बाद हाफ क्लच में आप स्पीड ब्रेकर पार कर रहे हैं, वो सही तरीका है। लेकिन अगर आप ब्रेक ले रहे हैं स्पीड कम करने के लिए, फिर वापस एक्सेलरेट कर रहे हैं ताकि स्पीड ब्रेकर पार हो गया, चलो अब एक्सेलरेट करते हैं ज़्यादा स्पीड पे जाने के लिए, ये अगर आप कर रहे हैं तो आपकी फ्यूल ज़्यादा कंजम्पशन होगी। तो एक स्पीड पे चलाइए, धीरे धीरे एक्सेलरेट कीजिए और ब्रेक भी ज़्यादा मत लीजिए। अगले जो मैंने पॉइंट है, एक पॉइंट आने वाला है जिसमें मैं बात कर रहा हूँ मेंटेन सेफ डिस्टेंस के बारे में। होता क्या है, जब हम सिटी ट्रैफिक में चला रहे हैं तो बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक होता है, बहुत कम डिस्टेंस रहता है, तो आगे वाला बंदा जब रुकता है तो हम भी रुकते हैं, ठीक है, आगे वाला बंदा चलता है तो हम चलते हैं। अगर हम एक सेफ डिस्टेंस रखें तो हमको पता चलेगा कि बिना ज़्यादा कम, मतलब ज़्यादा ब्रेक लिए बिना हम लोग सेफ डिस्टेंस रखेंगे और हम लोग को ज़्यादा ब्रेक नहीं लेना पड़ेगा। ये करने के बाद आप देखेंगे कि आपकी माइलेज ज़्यादा आ रही है, आपकी फ्यूल कम कंजम्पशन हो रही है। तो इसीलिए थोड़ा सेफ डिस्टेंस रखें, हो सकता है आपको ब्रेक लेने की ज़रूरत ही ना पड़े, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके अलावा एक्सेसिव आइडलिंग, यानी कि ट्रैफिक में है, ट्रैफिक में आपको सिग्नल दिया हुआ है, आपको गाड़ी रोकनी है, वहाँ पर डेढ़ दो मिनट के लिए, तीन मिनट के लिए आपको मतलब इंजन चल रहा है, ठीक है, तो वो भी सही बात नहीं, आपको इंजन ऑफ कर देना चाहिए जब आपको लग रहा है कि आपको गाड़ी रोकनी है बहुत देर तक, ठीक है। कुछ लोग तो जो मतलब है धूप में बहुत गर्मी रहती है उस टाइम पर भी इंजन ऑन करके रखते हैं, एसी के लिए जो भी रीज़न है, लेकिन वहाँ पर भी फ्यूल बहुत ज़्यादा कंजम्पशन होता है, इसलिए ज़्यादा देर तक गाड़ी को इंजन ऑन करके मत रखिए। लेकिन जब ठंडी का मौसम हो और वहाँ पर आपको जब इंजन थोड़ा टाइम लेता है इंजन गर्म होने में, तो वहाँ पर आप थोड़ी देर के लिए इंजन ऑन करके फिर स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन धीरे धीरे आप मतलब बाकी जगहों पर आप धीरे धीरे इंजन ऑन करके धीरे धीरे एक्सेलरेट करते हुए फिर जाइए, वही सही तरीका है। ज़्यादा देर तक रुकिए मत। सेफ डिस्टेंस के बारे में पहले बता दिया। डोंट राइड द क्लच, ये गलती बहुत कॉमन है, शुरुआत जो बिगिनर्स हैं उन लोग के द्वारा की जाती है।
आप लोग क्या करते हैं कि क्लच प्रेस किए हुए में गाड़ी चलाते हैं। मानता हूँ ट्रैफिक में ऐसा सिचुएशन आता है कि आपको बार बार ब्रेक लेना पड़ता है तो क्लच मतलब हम लोग क्या करते हैं, प्रेस करके रख देते हैं। और मतलब तो तो होता क्या है कि अगर आप क्लच प्रेस करते हुए चलाते हैं तो आपको वियर एंड टीयर इशू भी आता है क्लच में, वो भी एक गलत बात है। और आपका जो माइलेज है, आपका जो फ्यूल है, बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो रहा था। इसलिए मैं बोलूँगा अगर आपको गियर चेंज नहीं करना है तो आपको पैर से, आपका पैर क्लच पे नहीं जाना चाहिए, ठीक है। जब भी गियर चेंज कर रहे हैं या ब्रेक ले रहे हैं तभी आपका पैर क्लच पे जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा। और आप जब गियर चेंज भी कर रहे हैं तो बहुत जल्दी आप गियर चेंज करेंगे, धीरे धीरे, मतलब मोमेंटम लूज़ नहीं करेंगे। ये एक और चीज़ है। लेस ट्रैफिक रूट्स में जाइए, ज़्यादा टर्निंग ले सकती, लेना पड़ सकता है, ज़्यादा लंबा पड़ सकता है, ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन कम ट्रैफिक में आपको ये सारी चीज़ें होती है, जैसे कि आपको ब्रेक कम लेना पड़ता है, एक्सेलरेट कम करना पड़ता है, और आपको जो है आ, उससे क्या होता है, आइडल भी नहीं रहना पड़ता, यानी गाड़ी को ज़्यादा देर रोक करके इंजन ऑन करके नहीं बैठना पड़ता। तो आपका उस सिचुएशन में एक दो मिनट का अगर फ़र्क है तो आप लेस ट्रैफिक रूट लीजिए, ज़्यादा ट्रैफिक वाला रूट मत लीजिए। अगर आप गूगल मैप से भी जाएँ तो गूगल मैप भी आपको तीन चार रास्ते बताता है, उसमें कम ट्रैफिक वाला रूट लीजिए, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। अब मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा tips देने वाला हूँ यहाँ पर जो आपको हेल्प कर सकते हैं। एक स्वीट स्पीड क्या होता है, लोगों का ये मानना है कि बहुत ज़्यादा हाई स्पीड पे आप चला रहे हैं तो आपको बेस्ट माइलेज मिलेगी, ठीक है। उसमें एक कैच ये ये है कि अगर आप आपकी स्वीट स्पीड से ऊपर चला रहे हैं, ठीक है, तो होता क्या है कि आपकी माइलेज उल्टा कम हो जाती है, यानी कि आपका फ्यूल ज़्यादा कंजम्पशन होता है, ठीक है। तो ये कैसे पता करें, आपको हाईवे पे चला रहे हैं हंड्रेड kmpl के स्पीड से आगे, तो आपको देखेंगे कि उल्टा आपकी माइलेज कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि होगा ये कि आपकी जो स्वीट स्पॉट है वो थोड़ी नीचे है, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलूँगा कि अपनी स्वीट स्पॉट फाइंड कीजिए, आप हाईवे पे चलाइए, वहाँ पर आपको माइलेज ज़्यादा मिलता है, लेकिन उसके साथ आप फाइंड करने की कोशिश कीजिए कि आपकी स्वीट स्पॉट क्या है, यानी कि आपकी कौन सी स्पीड है जिसमें आपको ज़्यादा माइलेज मिल रहा है, तो उस स्पीड पे चलाइए, उस स्पीड रेंज में चलाइए, ना कि जो बेस्ट है हाईएस्ट स्पीड उस पर चलाइए, ऐसा नहीं होता है। उसके अलावा सिंथेटिक ऑयल एडिटिव्स, ये थोड़ा मैं टेक्निकल जा रहा हूँ यहाँ पर, तो अगर आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने कार के पार्ट्स और कुछ tips और प्रिकॉशंस उसमें बताए हैं, तो आप प्लीज़ देख लीजिए, उसको आपको ठीक से समझ में आएगा मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। इंजन ऑयल और जो आपको ऑयल फिल्टर जो चेंज करना है उसके बारे में बता रहा हूँ, तो आप पिछला वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना क्या है कि आपको ऑयल एडिटिव्स मिलते हैं जो आप इंजन ऑयल में ऐड कर सकते हैं, जिससे आपका माइलेज 10 से 15 प्रतिशत बढ़ जाता है, ठीक है।
तो ये इंजन ऑयल एडिटिव्स आप अपने सर्विस सेंटर वाले से एक बार पूछ करके फिर ही ऐड कीजिए नहीं तो आप मेरे फ्यूचर वीडियोस देख सकते हैं अगर आपके पास वारंटी वगैरह नहीं है तो। लेकिन ये एक चीज़ जो है आपकी माइलेज बढ़ा सकती है। इसके बारे में मैं और भी बताऊंगा, मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में है जो आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन एक बार अपने सर्विस सेंटर से पूछ कर ही इसको ऐड करें, ठीक है। और इसको क्या है ये सिंथेटिक ऑयल एडिटिव्स और इसके प्रिकॉशंस क्या क्या हैं, वो सारी चीज़ें जानने के लिए मेरे पिछले वीडियो ज़रूर देखें जिसमें मैं कार के पार्ट्स और प्रिकॉशंस के बारे में बताया है। जिस जब मैं जब मैं इंजन को एक्सप्लेन कर रहा हूँ उस वीडियो में, तब वो चीज़ अगर आप देखें तो आपको समझ में आएगा। Car tyres to proper inflation, यानी कि कार में हवा भराते रहें, जो प्रेशर में आपको कार कार की टायर रखनी चाहिए उस प्रेशर में आप रखें, ठीक है, तो आपको ज़्यादा अच्छी माइलेज मिलेगी। एयर फिल्टर क्लीन रखिए, इंजन ऑयल चेंज कीजिए पीरियोडिकली जब भी उसका समय आए चेंज कराने का। और जब आप इंजन ऑयल चेंज करें तो आपको ऑयल फिल्टर भी चेंज कराना पड़ेगा। ये क्या है, कहाँ पर होते हैं, ये सब आपको जानना है तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखें। लेकिन मैं बताऊंगा पीरियोडिकली ऑयल फिल्टर और ऑयल इंजन ऑयल चेंज कीजिए जब भी उसका समय आए, जो भी आपको बताया गया है maintenance गाइड में वो आप फॉलो कीजिए। उसके अलावा एक्स्ट्रा वेट हटाइए। आप लोगों ने एक्सेसरीज ऐड कर दी, आप लोगों ने पूरा मतलब कार रिपेयर किट ऐड कर दिया, उसके अलावा आ, मतलब वैक्यूम क्लीनर कार का ऐड कर दिया, क्या क्या आपको अच्छा लगता है आप लोगों ने ऐड कर दिया, बैग रख दिया। तो ये सारी चीज़ें मतलब जो होती हैं वेट ऐड करती हैं कार में, और वेट ऐड करने से होता क्या है कि आपकी माइलेज कम होती है। तो इसलिए मैं बोलूँगा जो आपको ज़रूरत नहीं है वो सारी चीज़ें हटा दें ताकि आपकी माइलेज बढ़ जाए। उसके अलावा नैरोएस्ट टायर्स, पतले से पतली टायर्स आप यूज़ करें, ठीक है, पतले से पतली टायर्स आप यूज़ करने से आपकी माइलेज बढ़ेगी। उसके अलावा low resistance compound tyres, wear and tear का इशू टायर्स में आता है, उससे भी माइलेज आपकी कम पड़ सकती है, इसलिए आप low resistance compound tyres use कीजिए, ये आपकी मदद करेगी, ठीक है। तो यही है मेरे tips. अगर आपको कोई भी सवाल है तो आप मेरे को बता सकते हैं, मैं उसको आपकी क्वेश्चंस के आंसर करने की पूरी तरह कोशिश करूँगा। तो और मैं सोच सोच रहा हूँ कि एक ऐप बना दूँ जिसमें आपको मतलब एक फोरम जैसा हो जिसमें आप क्वेश्चंस पूछें और मैं उसे आंसर कर सकूँ। और भी मेरे दो चार लोग जिनको मैं जानता हूँ जो इस इंडस्ट्री में हैं, वो या मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं, कुछ मेरे मेरे दोस्त मर्सिडीज़ बेंज वगैरह में हैं, तो वो भी आपके क्वेश्चंस को आंसर कर पाएंगे अगर आपको कुछ सवाल है तो। तो ये आपको मैं रिलीज़ करने वाला हूँ कुछ दिनों में, तो उसे भी आप डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन तब तक के लिए मेरे वीडियोस देखते रहें। अगर आपको कोई सवाल है प्लीज़ आप शेयर कीजिए। आप इस वीडियो को अच्छा लगा आपको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बीस हज़ार सब्सक्राइबर हम पार कर जाएं। और अगर आपको कोई भी सवाल है प्लीज़ कमेंट कीजिए। आपको अच्छा नहीं लगा, आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको कोई और tips हैं जो आप लोगों को आप शेयर करना चाहते हो, उसे भी आप कमेंट्स में ज़रूर डालिए, ठीक है। थैंक्स. आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.